और कैसे हैं आप सब? मैं आदित्य शंकर, डाउटनट का को फाउंडर आज फिर आप से मिलने आया हूँ और डाउटनट के महा सरप्राइस का खुलासा भी करूंगा आज लेकिन इस खुलासे से पहले मैं आप सभी के साथ ये जो बीते चार साल डाउटनट ने बिताए हैं उसके बारे में कुछ बात करना चाहूँगा आज से तकरीवन चार साल पहले तनुश्री और मैंने डाउटनट आप को प्ले स्टोर पे रिलीज किया था हमारा मकसद ये था कि भारत के दूर दूर कोने तक हर बच्चे को एक quality education मिल सके अच्छी से अच्छी सिक्षा मिल सके जिसका access अगर उनके पास नहीं है तो एक सिफ मुबाईल फोन के जरिये उनको डाउटनट आप पर मिल जाए हमने शुरुआत की थी सिफ मैक्स के सवालों के जवाब देने से एक बुक में से आप फोटो कीच के सवाल हमें भेजते थे उस सवाल को हम पांच से छे सेकंड के अंदर उसका answer निकालके आपको एक वीडियो में उसका जवाब भेजते हैं इससे आपकी पढ़ाई में काफी मदद हुई बहुत सारे बच्चों ने हमें यह कहा कि से माट्स थोड़ी ही न पढ़ते हैं अगर हमें Physics पढ़ना हो Chemistry पढ़ना हो Biology पढ़ना हो तो वो कैसे होगा तो फिर हमने इन सारे विश्यों के भी सवालों के जवाब वीडियो बना कर अपने प्लाटफॉर्म डाउटनट पर आड़ किया धीरे-धीरे हम इंडिया के नंबर वन आप बन गए आज के दिन भी हम इंडिया के सबसे बड़े आप हैं अगर आप ये देखें कि हर रोज कितने बच्चे डाउटनट आप पर आकर पढ़ाई करते हैं पिशले साल जब कोविड की भयानक समस्या हम सब की साम सामने आई पैंड़मिक स्टक इंडिया और राधर वर्ल्ड तो बहुत सारे बच्चों की पढ़ाई इससे टूट फूट गई उनके स्कूल बंद हो गए, कोचिंग इस्टिूट, स्टूशन सेंटर्स ये सब कुछ बंद हो गए तो इसमें फिर बच्चों ने हम से पूछा कि डाउटनट हमारी मदद कैसे कर सकता है तो हमने आनन फानन में एक बहतरीन टीम का संगठन किया ये ओफिस जहां पे हमने तकरीवन 40 स्टूडियो बनाए और आप तक ऑनलाइन क्लासेज लेकर आए हिंदी माध्यम में, इंग्लिश मीडियम में, दोनों में हम आपको सारे सब्जेक्स की परहाई अब डाउटनट आप पर ही कराने लग गए और हमने देखा कि सिर्फ एक साल के छोटे से समय में डाउटनट आप पर पढ़कर हमने बहुत सारे राजियों में, स्टेट्स में, जो उनके बोर्ड्स के टॉपर थे, उनको प्रोड्यूज किया हम जब डाउटनट आफिस के अंदर आते हैं, चैसे मैं अभी आ रहा हूँ, तो घुस्ते ही इस दिवार पर हम मिलते हैं उन टॉपर्स से, जिन्होंने डाउटनट पर पढ़ाई करके अपने स्टेट के मेरिट लिस्ट में टॉप टेन में जगह बनाई इसके साथ-साथ, पढ़ाई और डाउट सॉल्विंग के साथ-साथ, हम हर हफ़ते एक स्कॉलर्शिप टेस्ट का भी आयोजन करते हैं, जिसमें तक्रीबन तीन लाख बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं इस टेस्ट के माध्यम से उन बच्चों को पता चलता है, उनकी पढ़ाई कैसे चल रही है, उनका All India Rank से ये पता चलता है कि वो पानी में कितने अंदर है साथी साथ, अभी हाली में हम लेकर आये हैं एक English सीखो गेम, जिसमें आप Doubtnut आप पर English सीखो गेम खेल कर अपने English को मजबूत कर सकते हैं अंग्रेजी में बोलना, सीखना, किसी और से बात करना, ये सब कुछ और आसान हो जाएगा सिर्फ आप नहीं, आपके बड़े भाई बहन, आपके माता पिता, आपके छोटे भाई बहन, आपके आस परोस के दोस्त ये सब लोग Doubtnut आप पर आकर, English सीखो गेम के मदद से, अपनी अंग्रेजी में सुधार ला सकते हैं चलिए, अब और जादा बाते ना करके, मैं अपना काम पूरा करूँ, जिसके लिए आज आपके सामने आया हूँ कि Doubtnut के महा सर्प्राइस का खुला सक्या है तो डाउटनट ने आपके IIT जही अडवांस्ट और नीट की पढ़ाई और बहतरीन करने के लिए और आपके रैंक्स को और अच्छा करने के लिए, इंडिया के महा गुरू को डाउटनट प्लाटफॉर्म पर लेकर आए हैं तो इंडिया के नंबर वन गुरू, इंडिया के नंबर वन एजुकेशन आप डाउटनट पर आपके लिए नंबर वन पढ़ाई, आपके लिए नंबर वन रैंक लाने क्या मौका लेकर आए हैं तो आईए मिलते हैं उस महा गुरू से हमारे स्टूडियो में देखें, अंदर कॉन आपके लिए इंतजार कर रहा है, तो अब बस इस महा सरप्राइस का खुलासा होने ही वाला है, मैं आप लोगों के सामने डाउटनट प्लाटफॉर्म पर लेकर आया हूं, एंकेसी सर को नाम तो सुना ही होगा आपने, तो डाउटनट प्लाटफॉर्म पर एंकेसी सर का धमाके से स्वागत कीजिए, थैंक्यू अधित्या, बहुत बहुत धन्यवाद, हेलो बच्चो, कैसे हो आप, I am Neeraj Kumar Chaudhary, your physics teacher, और बहुत सारे बच्चों, बहुत सारे लोग मुझे एंकेसी सर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है बच्चों, मैंने IIT Delhi से B. टेक किया हुआ है, और IIT J.E. के फिल्ड में मैं लास्ट 16 इयर से पढ़ा रहा हूँ, कोटा के टॉप क्लास इंस्ट्यूट्स में पढ़ा चुका हूँ मैं, और हजारों से भी जादा स्टूडेंट्स मेरे सलेक्ट हो चुके हैं IIT J.E. और नीट में, और टॉप 10 में भी म आउटनट पे आपको पढ़ाने के लिए आ रहा हूँ. चुकि आप IIT खुद भी गए थे और आपने हजारों बच्चों को IIT अपने पढ़ाई के जरिये भेजा हैं, तो आप अपने बारे में बताएं कि आपने IIT के तेयारी में क्या किया था था, इस्पेशल. आपने तो मुझे तो नहीं पता चलता था, पर मेरे चारो तरफ के जो मेरे फ्रेंड्स थे और लोग थे, वो मुझे बताते थे, कि आप बहुत सीरियस टाइप के स्टूडेंट थे, तो मेरे बड़े भाई की बुक्स जो घर पे रहती थी, वो मुझे एक साल सीनियर थे, और सेम स्कूल में पढ़ते थे, तो थोड़ा-थोड़ा next year क्या होना है, कैसे होना है, उसका idea मुझे रहता था, ठीके न, और 11th class में, starting में ही मैंने decide कर लिया था, कि मुझे IIT J.E. की preparation करनी है, मुझे IIT जाना है, और मैं generally late night पढ़ने वाले students में था, मैं भी, तो तयारी के समय कुछ खास tips अगर आप बता सके बच्चों को, कि अगर हम रात को पढ़ते हैं, तो दिन में हमें क्या करना चाहिए, revision कैसे करना चाहिए, बुक्स में हम अपने जो doubts होगर हैं, उसक यही रहेगे, अगर वो 11th class से अपनी preparation स्टार्ट करते हैं, तो पढ़ाई पर बहुत अच्छे से focus करना चाहिए, और doubts को solve करने की try करनी चाहिए, doubts नहीं रहने चाहिए, हमारे, मैंने जनरली अपनी preparation के टाइम पर इसी चीज पर सबसे ज्यादा ध्यान दिया, कि मेरे जो doubts ह वो किसी तरीके से solve हो जाए, उससे preparation को एक direction मिल जाती है, हमें लगता है कि हम कर सकते हैं उसके बाद preparation, हम crack कर सकते हैं अगर हमारे doubts properly solve होते हैं तो, और मुझे और लोगों के doubts solve करने में भी बड़ा अच्छा फील होता था, और जब कोई मेरे doubts solve कर देता था, तो मुझे बड आप अधा आट के तैयारी की, अब आफ आट पहुंचे आट दिली का कैमपस आपको मिला, तो वहां के कुछ मेमरीज हैं, कुछ खटे कुछ मीठे, कुछ चरारती वैसे अधित्याब भी सेम इती डैली से ही हो तो आपको सारा इती डैली का पूरा पता ही है तो एक आपने नोटिस किया होगा कि जब हम लोग मैस में खाना खाने जाते थे यह वो मैमरीज हैं जो मेरे माइड पे बहुत इंपेक्ट डालती है और एक नहीं मैं आपको दो इंसिडेंट बताऊंगा जो बहुत इंपेक्ट फुल रही हैं मेरी लाइफ में और आएटी की ही मैमरीज है तो जैसे मैस में खाने जाते थे तो खूब सारे बच्चे एक साथ बेट के खाते थे तो उस ताइम बहुत थ्रिलिंग हुआ करता था कि हम सोचते थे कर लाइट चली गई तो क्या होगा और उस ताइम अब से लगब 20 साल पुरानी बाते हैं उस ताइम अगर लाइट चली जाती तो इंवर्टर एकदम से नहीं चलता था उसको चलाने के लि कर दिया करता है तो हम बहुत डरे बैट रहे थे कहीं कुछ आना जाए तो वह आजकल जब भी लाइट चली जाती है मुझे तुरंत वह सीन याद आ जाता है आएटी का यह तो वह फन वाली बात हुई ठीक है एक सेकेंड मैमरी है जो मेरे दिमाग पर बहुत असर करके गई तो मुझे वहां मोका मिला स्लम एरिया में जाके बच्चों को पढ़ाने का तो जब मैं फर्स टाइम वहां गया उन बच्चों को पढ़ा के मुझे इतना सुकून फील होता था कि जब भी एक हफते बाद या दो हफते बाद वो NSS की इवेंट होती थी और मैं वहां से पढ कि मैं टीचिंग की तरफ बहुत इंक्लाइन था सही बात है विद्या का दान सर्वश्रेष्ट दान होता है अगर आपको बताएं तो डाउटनट की जो परेंट कंपनी का नाम है जो परेंट कंपनी का नाम है क्लास 21A 21A is the article 21A of Indian constitution which means right to education which provides right to education to the kids and यह हमारे लिए बहुत ग साथ हमारे mission में जुरे हैं और मुझे पूरा भरोसा है पूरा विश्वास है कि हम भारत के सारे बच्चों को एक अच्छी पढ़ाई प्रदान कर पाएंगे एंकेसी सर के साथ मिलके सर एक चीज़ और मैं जानना चाहता हूं कि आप नंबर वन एजुकेटर हैं वालब थू आप क्या सोचते हैं कि यह विजन कितना बड़ा हो सकता है हम कैसे जो यह पूरा जो पटल है एजुकेशन का हम कैसे बदल सकते हैं ओकेशली आदित्य मैं अपने 16 प्लस एर्स के करियर में जब भी पढ़ाता था पढ़ा के क्लास लेने के बाद आके आराम से बैठ के सोचा करता था तो मैं सोचता था कि यह जो एजुकेशन है देश के किसी कोने में किसी गाओं में कोई जो नॉर्मल एवरिज फैमिली का जो बच्चा है जिसके पास संसाधन नहीं है उस बच्चे तक यह क्वालिटी एजुकेशन मैं कैसे पहुँचाओ मैं यह चाहता था कि किसी तरीके से मुझे कोई ऐसा प्लैटफॉर्म मिले कोई ऐसा कोई चीज इन्वेंट हो कि भई जो किसी मेट्रो सिटी में एडवांस टेकनिकली एडवांस फैमिली में पढ़ने वाले बच्चे को जो फैसिलिटीज मिल रही है जिस टाइप का कंटें मिल रहा है जिस टाइप की एड़ुकेशन मिल रही है सेम एड़ुकेशन उस गाउ में रहने वाले बच्चे को पाने का पूरा अधिकार है तो मैं वो एड़ुकेशन कैसे पहुंचा हूँ वहां तक तो अब आधित्या ये वाली बात मेरे मन में बहुत पुराने समय से थी और डाउटनट वो प्लेटफॉर्म है जो ये सेम काम बहुत अच्छे तरीके से कर रहा है बहुत अच्छे तरीके से कर रहा है डाउटनट ने प्रूव कर दिया है कि देश के कोने कोने में छोटे से छोटे गाउं के बच्चे तक भी ये एड़ुकेशन पहुंचाने में बहुत सक्षम है और वो पहुचा रहे हैं बहुत फाइदा मिल रहा है तो ये पॉइंट भी मेरे लिए बहुत ही अट्रेक्शन का पॉइंट था मतलब कि हम एग प्लस एक दो नहीं एक प्लस 11 मिलका भारत केasion लिए बश्चे के लिए बेस्त पढ़ाई करवा सकेंगे तो अब मेरा काम पूरा हुआ अब NKC sir है यह आपको पढ़ाएंगे best आपके लिए जो तरीका होना चाहिए concepts पढ़ाने का तरीका होना चाहिए homework, DPP जो कुछ भी जरूरत है NKC Sir will take care of it and I'll be in the background trying to help him out और आपके जो कुछ भी feedback होंगे, suggestions होंगे हम उनको सुनेंगे, उन पर react करेंगे, action करेंगे और hopefully NKC Sir के साथ हम सब best results इंडिया का doubtnut app के उपर देपाएं Thank you, Aditya Over to you Sir, thank you so much for coming with us Thank you तो बच्चो आपका IIT J.E.O. नीट में टॉप रैंक लाने का जो सपना है उसे पूरा करने के लिए मैं नए नए courses स्टार्ट करने वाला हूँ अगले ही हफते से तो अभी register कर लीजे description में link दिया हुआ है और इन courses की पूरी detailed में जानकारी के लिए मैं कल आऊंगा same time पे 7 बजे यानि के 16 फैब को 7 बजे केवल doubtnut पे तो अब हर बच्चा है A1 के लेवल की बढ़ाई करने का पूरा हकदार best of luck thank you